हेलो एंड नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज है 21 जनवरी, यानी हमारे प्यारे सुशांत सिंह राजपूत का जन्मदिन। लेकिन ये जन्मदिन वैसा नहीं है जैसा हमेशा होता था। आज सुशांत सिंह राजपूत हमारे बीच में नहीं है, वो सुशांत जिसका आज जन्मदिन है। आज सुशांत को गए हुए साढ़े सात महीने हो चुके हैं, लेकिन हर एक एस एस आरियंस को ऐसे महसूस होता है जैसे SSR की मौत कल परसों का ही हादसा हो। सुशांत की मौत के बाद कुछ लोगों को लगता है कि सुशांत को अगर रास्ते से हटा दिया गया है तो अब किस्सा खत्म हो गया, लेकिन उन्हें शायद पता नहीं है कि किस्सा तो यहाँ से शुरू हुआ है। 14 जून 2020 से पहले हर कोई इन फिल्मी भांडों को, जो कोई तीसरी क्लास पास है तो कोई पांचवी क्लास पास है, इन्हें पूजता था, इनके पीछे भागता था। लेकिन आज माहौल बदल गया है। अब लोगों की समझ में आ चुका है कि इन फिल्मी भांडों के पीछे भागने से हमारी गिनती सिर्फ कुत्तों में की जाएगी, क्योंकि पीछे सिर्फ कुत्ते भागते हैं, इंसान नहीं। ये जो अपने आप को सुपरस्टार कहते हैं, एक भी इंसान SSR के आसपास भी नहीं है। वो भले ही एक कॉलेज ड्रॉप आउट था, लेकिन उसे हर फील्ड की बहुत डीपली नॉलेज थी। हर नई चीज़ में उसे इंटरेस्ट था। वो एस्ट्रोनॉट बनना चाहता था, एयरफोर्स में पायलट बनना चाहता था। इतने ऊंचे और बड़े ख्वाब थे उसके। एक एक्टर सिर्फ एक्टिंग के बारे में सोचता है, उससे अलग वो कभी सोच ही नहीं पाता है। उसका जो दिमाग है वो इतना ही ब्रॉड होता है, उतना ही चौड़ा होता है कि वो सिर्फ एक्टिंग के अंदर ही सोच पाता है, लेकिन फिर भी ढंग की एक्टिंग नहीं कर पाता। सुशांत सिंह राजपूत मंगल पर और चांद पर जाने की सोचता था, नासा में जाने की सोचता था, हवाई जहाज उड़ाने की सोचता था, लेकिन फिर भी वो इतनी ज़बरदस्त एक्टिंग करता था कि हर बड़े सो कॉल्ड सुपरस्टार से चार कदम आगे होता था। उसके दिल में परिवार, समाज और देश के लिए कुछ करने की एक इच्छा थी। वो कोडिंग सीख रहा था, खुद गेम बनाने की सोचता था, हवाई जहाज उड़ाना सीख रहा था, नासा में जाने की तैयारी कर रहा था। कितने बड़े-बड़े और ऊंचे-ऊंचे सपने थे उसके, लेकिन तेरह और चौदह जून की रात ने सब कुछ मिटा दिया। जिन लोगों ने SSR के साथ ये किया था, हर उस बड़े एक्टर की असलियत जो है आज की डेट में सामने आ चुकी है। लेकिन आज भी अगर हम उन्हें जवाब नहीं दे पाए तो शायद हम कभी इस गटरवुड जैसी गंदगी को साफ नहीं कर पाएंगे। कोई कोर्ट, कोई सीबीआई, कोई कानून सुशांत सिंह राजपूत को इंसाफ नहीं दिला सकता है। आप ये अच्छे से गांठ बांध लीजिए। सुशांत को इंसाफ दिला सकते हैं तो हम और आप, हम सब मिलकर इस बॉलीवुड को बॉयकॉट करके इसे जड़ से उखाड़ के बॉलीवुड को बर्बाद करना ही सुशांत सिंह राजपूत को सच्ची श्रद्धांजलि होगी। आज के दिन मुझे लगता है ज़्यादा कोई नाटक ना करके सिर्फ दो मिनट के लिए हर इंसान जो जहाँ पर है वहाँ मौन रहकर सुशांत सिंह राजपूत की आत्मा की शांति के लिए प्रार्थना करे, सिर्फ दो मिनट के लिए। कोई ढकोसला करने की ज़रूरत नहीं है। आप खुद सोच के देखिए कि जिसके परिवार से एक इंसान गया हो, एक जवान मौत हुई हो, क्या वो आज के दिन डांस करेगा? बिल्कुल नहीं करेगा। आप सिर्फ सच्चे मन से दो मिनट का मौन करें, उसके लिए प्रार्थना करें, शांति की प्रार्थना करें। सिर्फ इतना काम करना है, कुछ नहीं करने की ज़रूरत है, ना गाना गाने की ज़रूरत है, ना डांस करने की ज़रूरत है। जहाँ पर आप हैं दो मिनट का मौन करें, बस वही उसके लिए सच्ची श्रद्धांजलि होगी और उसकी आत्मा की शांति के लिए प्रार्थना होगी। हमें प्रे करनी चाहिए भगवान से कि सुशांत के पिताजी को इतनी शक्ति दे कि वो इस दुख की घड़ी में मजबूती से सामना कर पाएँ। सुशांत जहाँ हैं खुश रहें, उनकी आत्मा को शांति मिले, दिल से बस यही प्रार्थना है। जय हिंद।